नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी और कैसे चले आप सभी की तैयारी? अभी आप सभी का यूपीएससी की तरफ से ईपीएफओ का जो पीए का फॉर्म आया है, उसके बाद लगातार जो डाउट्स हैं वो बढ़ते हुए चले जा रहे हैं। बहुत सारे बच्चे मैसेज करके, कमेंट करके, कॉल करके पूछते जा रहे हैं। और मैं जैसा कि आपसे प्रॉमिस किया था कि इस ईपीएफओ पीए से संबंधित कोई भी छोटी से छोटी जानकारी होगी वो सब कुछ आपको बहुत बेहतरीन तरीके से बताया जाएगा। अभी भी चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। आते हैं सीधा आपके प्रश्नों पे। बहुत सारे बच्चे लगातार मुझसे ये प्रश्न पूछ रहे हैं, सर स्टेनो मेरे पास नहीं है, क्या फॉर्म भर सकते हैं क्या? जैसा कि आप सभी को पता है बेटा, ये पर्सनल असिस्टेंट का पेपर है और पर्सनल असिस्टेंट के एग्जाम में ये क्योंकि आपका लेवल सेवन की जॉब है, कहने का मतलब एक नॉन गजेटेड पोस्ट तो है लेकिन एक ग्रुप बी का पोस्ट है। और ग्रुप बी में ये आपकी जो पोस्ट है बेटा, ये आपके जो उच्च अधिकारी होते हैं सीधा आप उनके पर्सनल असिस्टेंट होते हैं। इसमें आपको स्टेनो स्किल आना अनिवार्य होता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आपका जो एलिजिबिलिटी मांगा है वो ग्रेजुएशन प्लस स्किल मांगा है और स्टेनो का कोई आपका सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है, इस बात का ध्यान देना। अब रही बात कि आपको स्टेनो आता है या नहीं आता है, इस मुद्दे पे आते हैं कि अगर स्टेनो नहीं आता है तो क्या फॉर्म भरना चाहिए। पहली बात तो ये पूछते हैं कि क्या फॉर्म भर सकते हैं। भर सकते हैं का उत्तर है बिल्कुल भर सकते हैं। आपको स्टेनो आता है या नहीं आता है, आप फॉर्म भर सकते हैं क्योंकि उसमें आपका स्किल का जो सर्टिफिकेट है, स्टेनो का सर्टिफिकेट वगैरह कुछ नहीं मांगा गया है, सिंपल आपका ग्रेजुएशन मांगा गया है। आप ग्रेजुएशन के तर्ज पे फॉर्म भर सकते हो। लेकिन दूसरा प्रश्न है कि क्या फॉर्म भरना चाहिए। तो एक चीज मैं आपको बहुत क्लियर कर दूं बेटा, यहाँ पे जो स्पीड आपकी है, स्टेनो की स्पीड जो आपका पूछा गया है वो 120 वर्ड पर मिनट होता है। और ये, ये स्पीड लाने में यकीनन बच्चों को बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। कुछ बच्चे साल साल और कुछ बच्चे एक एक दो दो एक, कुछ बच्चे एक साल में सीख जाते हैं, कुछ बच्चों को वही सीखने में दो और दो से ज्यादा साल भी लग जाते हैं। इस बात को ध्यान दीजिएगा। लेकिन वहां पे भी कंडीशन ये है जो मैं आपको क्लियरली बताना चाहूंगा, क्योंकि ये प्रश्न जो आप पूछते हो ना, ये बहुत विवादित प्रश्न होता है। अगर मैं कहता हूं कि हाँ आप स्टेनो नहीं आता फिर भी फॉर्म भर दो, तो वो बच्चे नाराज हो जाते हैं जो स्किल सीखे होते हैं। और अगर मैं कहता हूं कि नहीं मत भरो, तो आप कहते हो कि आप स्टेनो वाला का पक्ष ले रहे हो, आप नए बच्चों को मौका नहीं दे रहे हो। तो मैं बहुत ही आपको प्रैक्टिकल आंसर इसका देने वाला हूं कि यहाँ पे एक चीज तो सिचुएशन प्रैक्टिकली समझिए कि 120 वर्ड पर मिनट लाना आसान नहीं होता। बहुत सारे एग्जाम में केवल 80 वर्ड पर मिनट है, तो 80 वर्ड पर मिनट इसका टू थर्ड स्पीड मतलब कि एक तिहाई स्पीड कम होता है और वो तो भी थोड़ा प्रैक्टिकल होता है। ये कम समय में सीखना आपका इम्प्रैक्टिकल सा सिचुएशन है। लेकिन आपके पास समय कितना है? आपके पास जो पेपर होगा वो आपका 7 जुलाई को ईपीएफओ पीए का पेपर होगा और 7 जुलाई के बाद हम मान के चलते हैं कि एग्जाम आंसर की और रिजल्ट आने में कम से कम 20 दिन से एक महीना ले ले, आपका 7 अगस्त को आ जाए और उसके बाद कम से कम मतलब बहुत ज्यादा समय ना दे, रिजल्ट आने के बाद, मेरिट आने के बाद सीधा वो उसी रिजल्ट के साथ आपको डेट दे दे कि अगले महीना आपका क्या है, अगले महीना आपका स्किल का पेपर है। तो आपका मान के चलिए कि 7 अगस्त के बाद सितंबर में आपका क्या होता है, स्टेनो हो जाता है। तो आपके पास पूरा मार्च, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये आपके पास करीबन 6 महीना बचते हैं। अब आपको ये सोचना है कि जो मेहनत बच्चा एक साल में किया है क्या वो आप 6 महीने में कर सकते हो, क्या आपकी इच्छा शक्ति है? अगर इच्छा शक्ति है तो बिल्कुल मोस्ट वेलकम है आपके लिए, मैं आपको मना नहीं करूंगा। लेकिन एक चीज प्रैक्टिकल सिचुएशन ये है कि आपको साथ में क्या करना है, सिलेबस भी कवर करना है, अपनी तैयारी भी करनी है। हालांकि प्रैक्टिकली मैं आपको बता दूं, जो बच्चा एक साल डेढ़ साल लगाता है, दो साल लगाता है, वो दिन में 2 से 3 घंटे की क्या करता है, समय दे पाता है। आपके अंदर मेहनत है, समय है कि आप 2-3 घंटा 4 घंटा, वो जो आपको एक साल दिया आप 4-5 घंटे स्टेनो में निकाल दो, तो वो आपका जो समय होगा वो आपका रिड्यूस हो जाएगा। और ऐसी सिचुएशन बन भी सकती है कि आप बहुत ज्यादा स्किल्ड हो तो कर भी सकते हो। तो it's all depend upon your practice, it's all depend upon your will power कि आप कितनी, आपकी जो इच्छा शक्ति है वो कितनी मजबूत है कि आप इसे सीख सकते हो कि नहीं। तो मैं ये तो नहीं बोलूंगा कि 6 से 7 महीने में स्टेनो नहीं सीखी जा सकती, बिल्कुल सीखी जा सकती है, लेकिन उसके लिए दिन रात एक करना पड़ेगा। ये भी आप साथ में जो क्लॉज है वो सुनते हुए चलिएगा। अब आते हैं कि सर्टिफिकेट की आवश्यकता होगी, मैंने बता दिया सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं होगी, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। आ, एक प्रश्न बहुत सारे बच्चों का आ रहा है कि सर जो स्किल टेस्ट हो रहा है इसका नंबर जुड़ेगा क्या? बेटा इसके स्किल टेस्ट का नंबर नहीं जुड़ेगा। बहुत सारे ऐसे जो स्टेनो के पेपर है, जैसे मैक्सिमम जगह पे स्टेनो का स्किल टेस्ट का कभी भी नंबर नहीं जुड़ता। अभी हाल में यूपीएस, यूपीपीएससी के द्वारा आयोजित एक एपीएस की परीक्षा थी, वो भी लगभग इसी कैडर की थी, हालांकि वो गेस्टेड पोस्ट बना दिया गया है, सेम जॉब प्रोफाइल सेम सब कुछ एपीएस भी है और आप लोग दिए, आप लोग जानते हो। उसमें क्या था, उसमें आपका स्किल का नंबर जुड़ेगा, लेकिन यहां पे नहीं है। तो क्या नंबर जुड़ेगा? नंबर इसका नहीं जुड़ेगा। स्किल टेस्ट की लैंग्वेज क्या होगी, अब आपका यह बड़ा प्रश्न है। तो लैंग्वेज के लिए यूपीएससी ने पहले बहुत सारे बच्चे आइडिया लगा रहे थे कि केवल स्टेनो जो होगा इंग्लिश में होगा, लेकिन मैंने आपको पहले भी जानकारी दिया था कि बेटा इस बार जो आपका है वो आपका इंग्लिश में भी और हिंदी दोनों और बीच में लगा हुआ है। और अगर आप क्या देखोगे, नोटिफिकेशन अच्छे से देखोगे तो आपको हिंदी आती है तो भी इंग्लिश आती है तो दोनों, और दोनों में ही स्पीड आपका 120 वर्ड पर मिनट मांगा है। हाँ, रिलैक्सेशन कहाँ पे हिंदी वालों को, हिंदी वालों को जो ट्रांसक्रिप्ट है, क्योंकि होता क्या है स्टेनो में, सबसे पहले आप क्या करते हो, आपको डिक्टेट किया जाता है, डिक्टेशन दिया जाता है, आप उसे अपने क्या करते हो, एक पेज लेते हो और अपनी कलम से स्टेनो में ट्रांसक्रिप्ट में, मतलब कि आप अपने जो भी कोड लैंग्वेज होता है जिसे आप स्टेनोग्राफी बोलते हो, उसमें आप अपने पेपर में डिक्टेशन को लिखते हो। आपका कितना होगा, 120 वर्ड पर 10 मिनट दिया जाएगा, 10 मिनट आपको डिक्टेट किया जाएगा, लगभग 1200 वर्ड बोला जाएगा, वो 1200 वर्ड आपको अपने में कोड लैंग्वेज में लिखना होगा। उसके बाद उस पेपर के माध्यम से आपको कंप्यूटर पे बैठना होगा। कंप्यूटर पे बैठने के बाद उसे आपको क्या करना होगा, ट्रांसक्रिप्ट करना होगा, मतलब कि जो आपने लिखा है वही चीज आपको टाइप करके दिखाना होगा। और फिर जो जो डिक्टेशन किया गया था उस कॉपी से और आपने जो टाइप किया गया उसे मैच कराया गया है कि कहीं यहाँ पे चेंज तो नहीं हो गया, बोला कुछ गया लिखा कुछ तो और नहीं गया, वहीं पे आपका एरर भी काउंट होता है, तो उसे ट्रांसक्रिप्ट कहते हैं। हिंदी वालों को थोड़ा ज्यादा समय दिया गया है, इंग्लिश वालों को क्या दिया गया है, इंग्लिश वालों को थोड़ा कम समय दिया गया है क्योंकि टाइपिंग उनकी ठीक ठाक होती है। तो यहाँ पे आपकी टाइपिंग स्पीड नहीं चेक कर रहा है, यहाँ पे आपकी जो बोल सकते हो कि टाइपिंग स्किल नहीं चेक कर रहा है, चेक केवल स्टेनोग्राफी कर रहा है कि आपको स्टेनो आता है कि नहीं आता है। अब यहाँ पे आता है कि इंग्लिश में तो कोई भी फॉन्ट चलता है, बच्चे कह रहे सर टाइपिंग का फिर फॉन्ट क्या होगा हिंदी वालों के लिए। तो एक बात क्लियर समझिए कि यहाँ पे आपका फॉन्ट की वहां पे चेक नहीं किया जाएगा। मे बी ऐसा हो कि आपको वहां पे देवनागरी लिपि में अगर देखा जाए तो आपका कृतदेव भी दिया जाए, और हो सकता है आपको मंगल इंस्क्रिप्ट पे क्या दिया जाए, जो इंस्क्रिप्ट है उस पे मंगल यूनिकोड भी दिया जाए। तो आपका जो हो सकता है कृतिदेव दोनों ही ऑप्शन दिया जाए। यहाँ पे हालांकि अभी मेंशन नोटिफिकेशन में नहीं किया गया है और मंगल आपको ये दोनों ही दिया जाए, बट अगर ये बोला जाए कि हो सकता है कुछ मेंशन ना करें और दोनों में से किसी एक का चांस क्या है, तो मंगल का चांस ज्यादा है। इस कारण से हिंदी वाले बच्चे मंगल भी साथ में क्या करना, सीखते हुए चलना, पता लगे आप उसे ट्रांसक्रिप्ट कर जाओ। और इतना समय पर्याप्त आपको दिया जाएगा कि 120 1200 शब्दों को आप आराम से उस निर्धारित समय में क्या कर सकते हो, टाइप कर सकते हो। यहाँ पे स्पीड मैटर नहीं करती, बस आपको क्या करना चाहिए, आपको टाइपिंग फॉन्ट, आपको कीज पता होनी चाहिए कि किससे क्या होता है, ठीक है। तो ये कृतदेव और मंगल, जिन्हें मंगल आती है उन्हें कृतदेव सीखने की जरूरत नहीं, लेकिन जिन्हें कृतदेव आती है मंगल नहीं आती, वो मंगल एक बार जरूर सीख लेना, क्योंकि अब सारे या जो सारे काम हो रहे हैं वो यूनिकोड में हो रहे हैं, तो ये ज्यादा चांस है कि आपका क्या हो जाए, मंगल में पूछा जाए। तो ये सारे जो आपके प्रश्न थे इनका मैं आपको जवाब दे दिया हूं। ऐसे बच्चे जो ईपीएस, यूपीएससी ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं, टीम Pariksha Plus बहुत बेहतरीन बैच आपके लिए लेके आई है। अभी हाल ही में मैं आपको बता दूं कुछ Pariksha Plus का जो रिकॉर्ड रहा है स्टेनो की वैकेंसी में, तो एक आपका यूपीपीएससी के द्वारा बेटा एपीएस, जो बच्चे एपीएस वाले हो जरा कमेंट करके जरूर बताइएगा, Pariksha Plus का फीडबैक जरूर दीजिएगा कितना बेहतरीन तरीके से आपको पढ़ाया गया है। तो ये एपीएस में सबसे ज्यादा ऑल ओवर उत्तर प्रदेश में यहाँ पे सबसे अधिक बच्चे यहाँ पे किसमें थे, Pariksha Plus के पास थे, और सबसे ज्यादा सिलेक्शन भी Pariksha Plus में जो रिजल्ट आया है वो रेशियो भी 90% रिजल्ट है, ये बहुत बड़ा रिजल्ट होता है। और सबसे ज्यादा बच्चे भी क्या है, Pariksha Plus से ही क्या है सिलेक्टेड भी है, जिनका रिजल्ट फर्दर उसके लिए स्टेप के लिए उन्हें बुलाया गया है। इसके साथ ही आपका इससे पूर्व में भी यूपीएसआई में स्टेनो होता है, इसके लिए सबसे ज्यादा बच्चे आपके Pariksha Plus के पास ही हैं। ये आपका 2021 वाले में भी और आपका अगर देखा जाए 2023-24 में, 2024 ही बोलूं, या ये इनके पास भी। तो स्टेनो वाले बच्चों के लिए कहीं ना कहीं Pariksha Plus आपको बताने की आवश्यकता नहीं। और जो बच्चे पुराने हो कृपया आप लोग कमेंट में बताओ ताकि आपके जो जूनियर भाई हैं उनको भी पता चले Pariksha Plus की क्वालिटी क्या है। तो आप इससे जुड़ सकते हो। आपके लिए पुराना जो भी पुराने बच्चे, इसीलिए 2000 का मिनिमम करके आठ सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी, या आप बहुत करोगे तो एक हजार साठ रुपए के आसपास आएगा। ये बहुत न्यूनतम प्राइस में है, ये आपका ऑफर बहुत लिमिटेड रहेगा। सारी चीजें वही मिलती हैं, लाइव क्लासेस प्लस उसकी रिकॉर्डेड रहेगी, सारी स्टडी मटेरियल, स्टडी मटेरियल में हम सारे आपके बुक के जो होते हैं ये यूपीएससी कैडर पे बिल्कुल अपडेटेड उसी लेवल पे बहुत बेहतरीन आपका, चाहे रीजनिंग हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे क्वांट हो, चाहे कंप्यूटर हो, चाहे जनरल अवेयरनेस हो, सब कुछ ये आपका जो जीएस और जीएस के अलग अलग सेगमेंट होते हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिक्स, सब कुछ आपका यहाँ पे क्या किया जाएगा, कवर कराया जाएगा। तो ये आपका स्टडी मटेरियल होगा और इसकी वैलिडिटी टिल एग्जाम होगी, या आप Pariksha Plus ऐप से प्राप्त कर सकते हो। ये सब कुछ आपका कवर किया जाएगा। मैं आपके लिए अगली वीडियो जो लेके आने वाला हूं, ये इसके डिटेल्ड आपका जो सिलेबस और एग्जाम पैटर्न है उस पर लेके आना हूं, आने वाला हूं। तो जो भी आपके डाउट्स हो इससे संबंधित वो सारे कमेंट में आप मुझे पूछ लीजिए, ताकि मैं जब अगला सेशन बनाऊं तो आपके उन सारे क्वेश्चंस को यहाँ पे लेके आपको बहुत अच्छे से बता दूं, चाहे वेटेज से संबंधित हो, चाहे किसी भी चीज से आपका संबंधित हो, सारे प्रश्न आप यहाँ पे पूछ सकते हो। और आपका बैच स्टार्ट है, बैच से जुड़ सकते हो। इसके अतिरिक्त अगर चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। बहुत मेहनत से वीडियो आपके लिए बनाता हूँ, बहुत रिसर्च करता हूँ, एक लाइक अवश्य कर दिया करो और अपने मित्रों के साथ शेयर अवश्य कर दिया करो। फिर मिलेंगे, धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।